नमस्कार दर्शकों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मज़े में होंगे। मित्रों, आज का जो हमारा वीडियो है वो स्वप्न शास्त्र पर में आधारित है। आज हम लोग बात करने वाले हैं सपने के बारे में। जैसे मान लो आप नींद में हो और आपने सपने में देखा है कि कोई बिल्ली है जो कि आप पर में हमला कर रही है, तो सपने में अगर बिल्ली ने आप पर हमला किया तो इस सपने का क्या अर्थ होने वाला है, इस सपने को देखने के बाद आपके जीवन में क्या होने वाला है, क्या कोई फ़ायदा होगा, कोई नुकसान होगा, या आपके जीवन में क्या परिवर्तन होने वाला है। क्योंकि आपको पता होगा कि अगर आपने सपना देखा है तो उस सपने का कोई ना कोई अर्थ भी अवश्य होता है और उस सपने का प्रभाव उस व्यक्ति पर में भी अवश्य पड़ता है। तो वीडियो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बड़े ही ध्यान से आपको सुनना है। परंतु उससे पहले आपको वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और वीडियो के नीचे में आपको अपना नाम कमेंट कर देना है। उसके बाद वीडियो को बड़े ही ध्यान से सुनना है। तो आइए अब हम वीडियो की शुरुआत करते हैं और जानते हैं उस मुद्दे के बारे में। दर्शकों, अगर sapne me billi ने आप पर हमला कर दिया है तो आपको सावधान हो जाना है, क्योंकि यह सपना अशुभ यानी कि बुरा है। इस सपने को देखने के बाद आपके जीवन में परेशानियां बहुत ज़्यादा आने वाली है। समय का साथ, समय का सपोर्ट आपको बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। आपका स्वास्थ्य बहुत ज़्यादा खराब होगा और सेहत के मामलों में आपको समस्या का सामना सबसे पहला करना पड़ेगा। सबसे पहला तो आपका स्वास्थ्य खराब हो जाएगा और सेहत के मामलों में आपको परेशानी का सामना कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा करना होगा। दूसरी समस्या होगी कि आप आर्थिक रूप से कमज़ोर होने वाले हैं, धन हानि की संभावना आपके लिए बहुत ज़्यादा रहेगी। यानी कि इस सपने को देखने के बाद अगर किसी इंसान के साथ में आप पैसों का लेन देन करते हैं, पैसों का आदान प्रदान करते हैं, तो आपको सावधान हो जाना है, क्योंकि पैसों का लेन देन फिलहाल आपके लिए बहुत ज़्यादा खतरनाक हो सकता है। इस लेन देन के बाद आपका पैसा डूब सकता है और आर्थिक रूप से आप कमज़ोर हो सकते हैं। इस सपने को देखने के बाद अगर आप कहीं भी धन को निवेश करते हैं, पैसों को लगाते हैं, तो निवेश के दृष्टिकोण से भी आपका समय, आपका साथ वर्तमान में बिल्कुल भी नहीं देगा। तो निवेश करने में भी आपको जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करना है। अगर पैसों को लगाना है, पैसों को निवेश करना है तो निवेश करेंगे, परंतु निवेश करने के लिए आपको थोड़ा सा वेट करना चाहिए। इंतज़ार करने के बाद ही आपको निवेश करना है, ताकि आपका पैसा डूब नहीं जाए और आर्थिक रूप से आप कमज़ोर नहीं हो जाएं। इस सपने को देखने के बाद कोई करीबी आपका होगा जिस पर में आप भरोसा बहुत करते होंगे, खुद से बढ़कर उस व्यक्ति पर में आप भरोसा करते होंगे, परंतु उस व्यक्ति के द्वारा आपको छला जाएगा, और इसके बाद आप मानसिक रूप से थोड़े बहुत व्यग्र हो जाएंगे, आपकी मानसिक शांति भंग हो जाएगी और समस्या का सामना आपको बहुत ज़्यादा करना होगा। यानी कि सपने के बाद आपके जीवन में समस्याएं बहुत ज़्यादा आने वाली है, तो आपको सावधान हो जाना है, परंतु चिंता नहीं करना है। इसका भी एक उपाय है, वो उपाय आपको कर लेना है। दोस्तों करना क्या है कि सपना देखने के बाद अगले दिन प्रातः काल में आपको स्नान ध्यान करने के बाद महादेव की पूजा करनी है, भगवान शिव शंकर की पूजा करनी है और इसके बाद इस सपने के बारे में भगवान महादेव से आपको बता देना है। तो उम्मीद करेंगे आप कि सपने का जो बुरा प्रभाव है वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगा। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपके मन की सारी बातें स्पष्ट हो चुकी होगी। अगर कोई प्रश्न हो, कोई सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा, आपकी सहायता अवश्य की जाएगी। वैसे मुझे उम्मीद है अब तक आपने वीडियो को लाइक कर दिया होगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दिया होगा और वीडियो के नीचे में आपको अपने इष्ट देवता का नाम कमेंट कर देना है और वीडियो को हर जगह शेयर कर देना है। तो हम लोग मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय बिहार, जय मिथिला।